चलो स्टार्ट करते हैं Mergers, Acquisition and Restructuring तो सबसे पहले तो हमें यह समझना चाहिए कि Mergers या फिर Acquisition क्यों होता है Restructuring को एक बार साइड में रख देते हैं हम पहले Mergers और Acquisition का बात करेंगे Mergers and Acquisition का मतलब होता है जहां पर दो Company मिलके एक Company बन जाते है या फिर एक Company दूसरे Company को Acquisition करते है तो Mergers का Benefit क्या है? क्यों Mergers किया जाते हैं? Generally Mergers का सबसे बड़ा Benefit है Monopoly Market Create करना क्योंकि कितने बार क्या होता है? एक Company अच्छा बहला अपना काम कर रहा होता अपने City में पर कोई दुसरा Company आता है उसको पिन करते रहते है अपना Business नों खराप करते ही है साथ में उसका Business भी खराप कर देते हैं कैसे Business को खराप कर देता है हो वो Selling Price कम कर देते हैं सस्ते दामों में देने का कोसिस करते है उसका पुराना Savings पड़ा होगा उसे वो सस्ते दामों में दे रहा है बिजनस को खराब कर रहा है ताकि कंपिटीशन बनाया रख सके या फिर वह एड़र्टीश्मेंट कॉस्ट बहुत जादा ही है वी एड़र्टीश्मेंट कॉस्ट करते हैं बड़े-बड़े सेलिब्रीटीज को बुलाते हैं ताकि उसका प्रोडेक्ट मार्केटीबल जादा हो तो वहाँ पर वह एड़र्टीश्मेंट का खर्चा करता है सेलिंग प्रैस कम कर देता है तो इस तरीके से बहुत सारा लॉसस क्रेट करता है बाकी मार्केट को जैसे जियो का हमने देखा था जियो सटनली आ इतना सर ओफर्स लेके आ यानि अपना मॉयमारकेट कर लेकिले मर्जर करता है तो भी वी कमपानी को लगते की को छोटा मुटा कमपनी है और या फिर च问 उसी के रेंच का कमपनी उसे लगत देगा पूरा का पूरा कोंपिटीशन को कंपिटीशन को अलिमिने इट कर देना चाहता है तो disponition में को परण कर देघा तो से फायदा क्या होगा उसका उससे फायदा लिशन को ऑद में ज मन क्या भाइन के तो बहुत सारा चालता ने से काल लेता हूंत की कम हो जाता है है और भी बहुत सारा फाइदा होता है अनगिनिक फाइदा होता है जहां पर मालों दुसरी कंपणी जिसको एक्वाइद कर्या है उसके strategically तो यहां पर आगे हम सीखेंगे कि जब मटर्जर सेंपकुजीशन होगा तो किस तरीके से प्रैसिंग वगरए pleb इसका फुलका मैंने पीर एशो के बारे में आपको समझाया था सेक्यूरिटी नलाइसिस के अंदर तो उसका भी रोल यहां पर प्ले होने वाला है पर ओवरॉल हम यह देखेंगे कि अगर अगर मर्जर्स होगा तो डेफिनेटली वहां पर अगर मर्जर्स होने पर हम उनको क्या प्राइसिंग वगिरा देंगे क्योंकि रीजन जब हम किसी एंटिटी को जब हम एक्वाइर करेंगे तो उस वक्त हमें उसको काम करेंगे तो जहां पर पहले वह अपनी अपनी कंपनी के मालिक थे दो दोनों कंपनी के ओनर्स होते हैं अपनी अपनी कंपनी के मालिक थे अब एक सिंगल कंपनी रहेगा जिसमें दोनों मालिक रहेंगे तो दोनों के बाद सेर्स होना चाहिए तो जो कंपनी एक्वायर करेगी वह अपना सेर्स क्या करेगी दूसरी कंपनी को देने वाली है तो यह से नमबर्स पर पर रख लेते हैं 500 रुपीज पर और एंटीटी बी का रख लेते हैं 200 पर से सबोस्स यहां पर क्या होगा एंटीटी ए चाहता है एंटीटी बी को एक्वाइर करना शलो इनलों का प्रॉफिट भी रख देते हैं अर्णिंग पर सेर भी दोनों का रख लेते हैं इंटीटी एक अगर हमने डेटा देगा एंटीटी एक टोटल 10 लाख नमबर ऑफ सेर्स है एंटिटीटीए का Market Price है 500 पर सर और एंटीटीए कमाता है हड़ तेंटीए पर कितना न 25 Georgetown उन टेटीए का प्लाग सर से आउट्स्तेंडिंग एंटीटीए का Price है कितना two hundred पर सर प्रैस है और एंटीटीए बी रुपीस eight पर सर कमाते है तो यहां पर अगर entity A wants to acquire entity B entity A wants to acquire entity B on the basis of market price तो यहां पर entity B क्या है vendor company जो भिक रहा है entity B क्या vendor company न जो भिक रहा है और entity A के purchase company जो खरीद रहा है ना अब मेरा बात ध्यान से सुनो इसको समझाने से पहला मैं ये जाना चाहूंगा आप मालो सब्जी मार्केट में गए ठीक है सब्जी मार्केट में गए एक किलो गोबी खरीदा एक किलो टमाटर खरीदा एक किलो गाजर खरीदा एक किलू प्याज खरीदा थोड़ा साम मिडची खरीदा वगेरा वगेरा बहुत सारा चीज आपने खरीदा लास्ट में अब उससे क्या बोलते हो भाईया कितने का टोटल कितना हुआ यह बोलते हो ना आप उसे मालनो बारगेनिंग वगेरा खरोगे नहीं करोगे छोड़ो सिखबाद आप उससे क्या पूचा पूचागे टोटल कितना हुआ उसने आपको बहुत परशेसिंग कंपनी से कह रहे हैं बहया कितना हुआ कहेंगे नैसा तो वैसे यहाँ पर NTTB को बोलेगा वह्या कितना हुआ आपका आपको मैंने खरीद लिए हैं आपका कितना हुआ तो बोले देखो एक सेर का दाम 200 रुपय है हमारे एक सेर का दाम कितना है अगर आप हमारी company को घर दोगे तो मतलब आप मैं पूरा का पूरा पांच लाग सेर्स को आपको खरीदना पड़ेगा तो यहां पर कितना हुआ बता सकते हो पांच लाग सेर्स इंटू 200 रुपय ना तो टोटल कंसीडरेशन टू बी पेड टू एंटिटी भी कितना होगा। टोटल कंसीडरेशन टू बी पेड टू एंटिटी भी। फाइव लाग सेर्स पे टू हंड्रेट करके हमें देना पड़ेगा ना। कितना हुआ। टैन करोड। यह हुआ। हमने पूछ लिया कितना हुआ उसने बोला 600 रुपया ध्यान अगना और वो 600 एक्विविलेंट किया 10 करोड अब मेरे बात ध्यान से सुनो मैं 10 रुपय का गड़ी लेकी गूम रहा हूं पूरे मार्केट में मेरे पॉकेट में सिर्थ 10 रुपय का ही गड़ी है मेरे पॉकेट म 60 पीसे सबस्का नोट निकालके दूना तो आप बोलोगे नंबर ओ DOWN in city पिय तेन आप क्या बढ़े लिया क्या क्या पैसा देगा एंटिटिन अपना दू एक प्रीण और फोक्रीड या just दस करोड रुपया, दस करोड रुपया में खरीद लिया, अब बदले में वो क्या देगा, सेर्स का गड़ी है उसके पैसा नहीं है, उसके पास क्या है, सेर्स का गड़ी है, तो सेर्स कितनी रुपय का सेर्स का गड़ी है, पांच सो रुपय का सेर्स का गड़ी है ना उसकी तो बता सकते हूं नमबर ओफ सेर्स कितना दिया जाएगा therefore number of सेर्स to be issued number of सेर्स to be issued कितना आप बोलो कि 10 कुरूर्स divided by 500 कितना आया 2 लाग सेर्स समझा है तो ये तो फर्स केस था जहां पर हमने निकाला मैं और अल्टेनिटिव आपके साथ डिसकास करूँगा फर्स केस में मैं आपके साथ निकाला कि number of सेर्स कितना इसू करना चाहिए आपने बोला 2 लेक सेर्स इसू कर तो भी या काम बन जाएगा तो यहनि डेट मिस अगर एंटीटी एंटीटी बी को एक्वाइर करेगा तो बदले में वो से क्या देगा number of सेर्स कितना देगा टू लेक्स number of सेर्स देगा न एग्री और नॉट पूरा का पूरा टू लेक सेर्स दिया जाएगा अब अगर मैं सेकंड केस का बात करो है के सिएंड केस का बात करो ये भी सेयंता अल्टरेटिविर सेकंड कưस मतरr फर्स ऑ्ल्टरेटिव गिया और ये सेकंड अल्टरेटि वह होगिया अब जो अल्टरेटिव के लिए छाओ एग्जाम में अप्लाइ इदना चाता हूं तो एक पूरा पूरा कमपनी ने पाँच लाग शर्स Imperator कर एक को पूला हुआ तो थ है करके सबको बुलाओ मालो फांच लाग नंबर हो से जिनके बास अब के बास एक सहरा डो मैंने बोला राइन बाल graduate एक-एक को सबको मेरे room में भेजो आप, ठीक है, एक-एक को बुलाओ, तो एक बन्दा आया, एक बन्दा आया और वो 200 रुपेगा चैथ का एक note लेक्त कि आया, कितना का? 200 रुपेगाच चैथ लेक्त कि आया, तो मैंने बोले ये 200 रुपेगा सैथ टेरे पास है न, एक का सेट्स कितने रुपे का देखो यहां पर ध्यान तो अगर यह समझ में आगे पूरा मर्जर इसी हो जाएगा मैंने बोला पहले 200 रुपीस का सेट्स आप उससे लोगे बदले में आप उसे 500 रुपीस का सेट्स क्या दोगे कभी ऐसा हुआ है कि हम एक्षेंज करते ना ए ओक अंधर के आज चुटता है यह 500 रुपीस का कि नैपर समझough कि हम दुशसे सकते हैं यहांपर यहांपर समझो में इस safety, दो कि उसका कुछ proportionate टुकरा दो कितना टुकरा पांट रुपय का एक नोट दिख रहे है। उसका दोसो रुपय क्रमेड पाइट करेए तो कितना टुकरा बनता है? 40% 0.4 agree 200 रुपया 200 रुपया और 100 रुपया यानि 40% part क्या मुझे उसे देना चाहिए यानि अगर मैं उसे एक सहर लूँ तो बदले में मुझे उसे एक सहर देना चाहिए कि 0.4 देना चाहिए यह समझ मैं आपको एकदम अच्छे से यानि exchange ratio क्या होगा 0.4 share for everyone 1 share के बदली कितना देना चाहिए 0.4 तो 1 lakh के बदली 40,000 1 lakh के बदली 40,000 तो 5 lakh के बदली 2 lakh क्या पहले हमने 2 lakh अंसन निकाला था 2 lakh shares निकाला था agreed तो यहाँ पर हम बात करेंगे per share basis पहले तो मैंने पहला वाला किसमे क्या बोला नह те जो कि हमने बढूला कि कितना देना यह बता दो ऊस नहीं मुन भी एक विए टूटल दस करूँट रूप्यतों हो जाएगा यहां पर अगर में 2,00,000 का बात करो 2,00,000 तो दिया हमने लाग के बदली अगर दो लाग दिया तो एक के बदली कितना दिया पॉइंट फूर सेर्स फॉर एवरी वन है फिर बाद में अगर हम सेकंड केस का बात करें तो यहां पर हम बात करेंगे ठीक है प्राइस पर सेर आफ एंटिटी ए पर्चेसिंग कमपनी है ना बनो ना पर्चेसिंग कमपनी एंटिटी है कितना है 500 पर सेर्स प्राइस पर सेर्स आफ एंटिटी बी वेंडर कमपनी बनाव मजबूत कौन है स्ट्रों है इस्ट्रों कह और इस ट्रों में है और प्राइस सब्सार तो सबसे पहला आपको यह समझना है तो यहां पर हम बोलेंगे देखते ही रात हो 200 रुपे का सहर है मैं तो 500 रुपे का सहर दूँगा तो मैं तुझे कितना दूँ पॉइंट फॉर तो यहां पर देर्फॉर एक्शेंज रेश्यो चीज रेश्यो आपका क्या ऐगा 200 बाइ 500 अब एक्जाम परस्पेक्टि में आप बोलोगे कि मेरा प्रॉब्लम क्या होगा जादत से जएदेंगर में गलती करूंगा तो मैं ऐसे लिखूंगा 200 बैं 500 बैं 200 इसके तीसरा तो इसके अलावा हो नहीं सकता एदा 200 बैं 500 लिखू यहां पर क्या वो strong है ना तो वो कम सेच देगा तो यहां पर अगर मैं निकालो तो यहां पर तो 0.4 आएगा और यहां पर कितना आएगा 2.5 तो पताओ कौन सा होना चाहिए जबकि वो strong है ना तो 0.4 होगा अगर weak होता तो if a is strong तब तो होगा यहापर 0.4 और अगर a weak होगा तब फिर क्या होगा मैंने आपको रटाया है नहीं है मैंने समझाया आपको यह चीज कि आप खुद समझो कि 200 रुपे का सेर्स आप ले रहे हो बदले में आप 500 रुपे का सेर्स पूरा कैसे दे दोगे 500 रुपे को फाड़ के दोगे ना 200 रुपे का हका फाड़ के दोगे तो 0.4 इसा है तो दोगे आप यानि अप कम दे रहो इसलिए यहाँ पर हमें क्या कि 200 डिवाइड बाई 5 विनिट के हमने मतलब जो ले रहे हैं जो ले रहे हैं वो पड़ाता है बदली में कंसीडरेशन दे रहे हैं फाइफ मिनिट का एग्री यहाँ पर समझ में आया तो क्या हम एक्षी इस तरीके से निकाल सकते हैं तो बताओ यह वाला क्या हुआ कौन सा वाला सही है यह वाला काड़ कड़ गया और यह वाला टिक हो गया है ना है तो एक्षी इस रेशू देड़्फोर यहां पर दिक सकते है एक्षी इस रेशियो क्या होगा 0.4 सेर्स फोर एवरी वन सेर्स हैं ने एक सेर के बदली 0.4 सेर्ट दिया जाएगा देफोर टोटल नमबर वस रस कितना दिया जाएगा उनके में बता रहो उनकी एक सेर के बदलिक हम उनको 05 फोन फोन फोर दे रहे तो ऐसे एके करके मेरी रूम में कितने बार आएंगे वो लोग 5 लाग आएंगे ना एक ह्चर की पांच लाग बार आएंगे वो तो 0.4 into पांच लाग जब हम दे देंगे कितना दी दी हमने 2,00,000 से हमने इसु कर दी है आप तो overall point number A, point number B दोनों alternatives हमने निकाला कि number of sets कितना इसु करना चाहिए हमे 2,00, है ना अब आगे चलो आगे हम और बढ़ते हैं as you know synergy benefit अब आप बोलोगे क्या होता है synergy benefit synergy benefit यह होता है कि entity A मानलो पूरे साल भर में 10,00,000 रुपय कमाते है entity A पूरे साल भर में 10,00,000 रुपय कमाते है मानलो और entity B पूरे साल भर में 5,00,000 रुपय कमाते है मानलो, अब merger के बाद मैंने जिसे बताया, the merger के बाद क्या होता है, elimination वगेरा हो जाते है बहुत सारा cost का elimination होता है बहुत सारा advantage मिलता है बहुत सारा benefit होता है और बाद में company ओड़ जादा मजबूत हो जाता है तो company का peer ratio भी थोरा सा strong हो जाता है तो उसकी वज़े से overall company का वर्थ बढ़ जाता है कंपनी का वर्थ क्योंते बढ़ जाते किसकी वज़े से मर्जर की वज़े से और वह जो वर्थ बढ़ता है उसको कहते हैं सिनर्जी बेनिफिट तो मैंने आपके बोला एजियों लग्सेर्स इंटु 10 ना अच्छा सोरी 10 लग था न गलती हो गया 10 लाख सेर्स इंटु 10 1 क्रोड यह टोटल प्रोफित अप्रोफित अप्रेटी यह हो गया अब आगे टोटल प्रोफित अफ एंटीटी बी कितना 5 lakh into 40 lakh therefore क्या बता सकते हो टोटल प्रॉफिट अफ्टर मर्जर कितना होगा अफ्टर मर्जर इनका टोटल प्रॉफिट होगा वन करोड 40 lakhs से लिखा मेन है घरत लिग दिया क्या ठीक है एरे एक करोड रुपय तो एंटीटी एक कमाता है चालिस लाग रुपय एंटीटी भी कमाता है मैंने एज्यूम क्या नो से इनर्जी बेनिफिट मतलब कुछ छाड़ी कमाएगा क्या पता पर हमने आज्यूम क्या कीसी ज़्यादा नहीं कमाएगा से नर्जीव बेनिफिट कुछ नहीं कितना कमाएगा ओन क्नप एक्या लाग से कितने हैं pan.com.hu जाएगा after Athena एका किस्ता खतम अफ्रम ownedड़ंगों किस्ता खतम और एका फश앙 और रस और सरों दय कतने दां हगा दसलाक से कितना इस टाना और बाद में टीटी ती ने और इसे में कितना फ्राइज कितना कितना कि अलॉट एक चैन तोघस्टान यह अचरक्या तूऑर्ञ यानि 12 लाक नंबर्स हो गया अग्रीड तो यहां पर 12 लाक नंबर्स हो गया तो यहां पर अगर हम देखेंगे देर्फोर प्रॉफिट EPS अफ्टर मर्जर आएगा ना अर्निंग पर सेर अफ्टर मर्जर कितना हुआ 140 लैक्स डिवाइद बाइ 12 लैक्स 11.66 आपका तोटल प्रॉफिट EPS अफ्टर मर्जर हो गया अग्रीड यहां पर अब आप बोलोगे क्या मेरा एक बात सुनो यह जो मार्केट प्रेस अफ्टर मर्जर अगर मैं पूछो मार्केट प्रेस अफ्टर मर्जर कितने आपका आँ नमबर तो सेर्स एफ्टर मर्जर कितना होगा गां इस की आफ टर मर्जर रहें है सब्ल्यक नमबर से इना प्राइस पर से confirm almost आज जिन नो HC यहाँ पर मैं आज्यूम कर रहा हूं नो CHANGES आगे आपको यहां पर भी हो प्र нужно बदल जाए में प्रätze जाए भूम आगि हमि यहाँ पर mental करने कि प्रैस में को चेंजन नहीं तो Mariscors के होगा 500 Pras? अलब्ए ना तो देर 47 ठोटल क वैल्लीय क्या होगा दियान रेकना मैंने यह आपर लिखा हुआ है कोई चेंजेस नहीं है एस्जूम नो चेंजेस मैं अभी बस समझा रहो तो मैं कोई चेंजेस नहीं रख रहा हूं तो कितना है कितना है कि शिक्स्टी क्रोड क्या अब दो 60 रोट रूपीस आगया अगर मैं पूछूँ आप पर 50 क्रोड क्या सही है और वेल्यू ओफ एंटिटी बीस सेर होल्डर हूँ ट्रांसफर्टू एंटिटी ए कितना होगा उनको दो लाग सेर्स मिला न और उनका भी एक सेर का दम तो पांचो है क्योंकि एंटिटी एका सहर है उनके पास उनकी पस एंटिटी एका दो लाग सेर है जिनका एक सेर का दम ताम न है फाइवनेट है तो कितना आया टोटल 10 क्रोड है ना ठीक है अब देखते आगे मर्जर से पहले एंटिटी बी का टोटल बिजनस का वेलू क्या था 10 क्रोड अभी भी कितने है अभी 10 क्रोड है यह नि को लॉस नहीं हुआ है और मर्जर से पहले अभी कितने है यह यहीं ओवर बिजनस वैलो में को चेंजेस नहीं हुआ है लेकिन एपी इसमें चेंजेस हुआ है क्योंकि आगे मैंने हलका सब को समझा या घूले कि मेरे बोला तो प्राइस किसे निकल कि आता है अर्णिंग पिएयर से तो अर्णिंग पर से और पीर रेशी ऑगर किसी भी कंपशनी का अलग अलग rest is .. तो तो वैसा सिच्यूइश्यन एंटीटीए का मुझे पीरिस हो किना दिख रहा है पचास कहने का मतलब एंटीटी एगर पचास रुपया लगाता तो एक रुपया कमाता है एंटीटीए को एक रुपया कमाने के लिए कितना लगाना पड़ते हैं बहुत एंटीटीए के कोई भी इंसान से रोल्ड है अगर पचास रुपर लगाएंगे तब एक रुपर कमाएंगे और फोर्ट रुपर कमाने के लिए पधी अर्फट रेश केंट पाई करों पी एका उआर ट्यूंड्रइड बाएटत बोल्ट है इने 25 तो देखा जब सो एक एक है स्ट्रोंगर कंपनी न कि इसका पी रिचियो मैं कि जाद है पीर जाद है तो जिसका peer ratio ज्यादा वो stronger company है जिसका peer ratio का में वो weak company इसके बारे याद आया थोड़ा सा security analysis में है समझाता हमने first class में है तो यहाँ पर peer ratio देखो दोनों का अलग अलग है अगर peer ratio दोनों का अलग अलग होगा तो उसके वज़े से उनका या तो price में impact पड़ेगा या फिर earning में impact पड़ेगा समझाया तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि चलो ठीक है आप पूछोगी मुझे कि बताओ ना impact on EPS क्या होगा फिर impact on EPS of both entity A shareholder and entity B shareholder EPS का impact हम पूछेंगे ठीक है तो यहाँ पर अगर हम पूछेंगे हम बात करेंगे entity A का जो shareholder है और यहाँ पर लिखा entity B का shareholder EPS before merger क्या था इनका entity A का कितना था 10 था entity B का कितना है 8 है ना entity B का 8 है और वह EPS after merger में पूछू 11.66 है तो यह तो दुनों का होगा दुनों का होगा यह नहीं होगा 11.66 और entity B का कितना होगा बताओ मेरा बात यहाँ से सुनो पहले entity A का यहाँ पर एक share हुआ करता था यहाँ पर भी इनका एक share हुआ करता था अब entity A का one share में को चेंजेस हुआ है क्या entity A के पास पहले अगर एक share था तो आज भी कितना है एक share ही है आज भी कोई बदला हुआ नहीं है लेकिन entity A के पास जहां एक share था आज भी क्या एक share है याद है कि भूल गए है वो जल्दी भूल जाते हैं आप लोग पॉइंट फोर एंटिटी A के पास एक share नहीं है तो जहां पर पहले entity का माल लो एक काम करते हैं गरीमा गरीमा पहले entity B का एक share hold करते दे जिसे मैंने 500 लोग पांच लाग लोग को कमरे में बुलाया था ना एक share के बदली पॉइंट 4 दिया था वैसे मैं statement गरीमा को भी बुला है, गरीमा का एक सेर को छीना, और बदली में दिया कितना, 0.4 दिया था, तो जो पहरे गरीमा के बास वन सेर हुआ करता था, आज गरीमा के बास कितना होता है, तो कंपनी तो पूरे की पूरे एक सेर में 11.66 कमाती है, तो कंपनी ने क्या गरीमा के लिए 11 ठीड हैं यहां पर भी लिखा गरीमा इस पैलिंग ठीक है आपका हां तो यहां पर दिखू पॉइंट फोड्स हर का 11.66 अगर करें तो पॉइंट फॉट्स और कितना ये तो जाएगी कमपशने की बस और अपने टुकडा तो कितना मिलेगा क्या पूरा 11.66 मिल जाएगा आया ना तो कितना मिलेगा निकाल दिया चलो 11.66 पॉइंट्र पॉइंट्फूर कितना तु देखां जाई तो एंट्री एक का तो फायदा हो गया एपस एकरीशन और अप्लेग डैलूइशिन क्या एंट्री एक 50 का फायदा हो गया कितने का फायदा हो गया प्रद्श वान हो besteht 순간 और आगल से बीक्रिया लौन ऑस्रे ऐन 336 का लोस हो गया गरीमा जैसे कितने लोग थे हैं गरीमा जैसे 2 लाग लोग थे की 5 लाग लोग थे हैं ये गरीमा अकेली लड़की का नुकसान हुआ है जो ये 0.4 सेर होल्ड करती थे ऐसे 0.4 सेर होल्ड करने वाले 5 लाग लोग है तो गरीमा जैसी 5 लाग सेर होल्डर है ना जिसका नुक्सान जिसका लॉस कितना हुआ 3.336 तुम्हे लिख सकता हूँ ओवरो लॉस कितना 3.336 इंटू पांच लाग क्या है ना कितना 16 लेक 16 लेक 68 थाओजन 16 जिसका ना देखोव आप यहां पर सकते हुआ अभी पहले दस लाग तो और अभी भी क्योंकि स्टेटी एका सहा छीणा नहीं गया है नहीं बदले में उनको कूछ दिया सफ्लें सब्सक्राइब में उत्याओं क्या प्रतिक जैसे 10,00,000,000,000 है से रोल्डर थे और आज भी है है ना 10 लाग तो ओवरोल प्रॉफिट वा की नुक्सान वाइन गा ओवरोल प्रॉफिट वाना कितने गा यह 1.66 एक्जेक निया हुआ कि 11.66 कुछ था गया चाहिए कंटिनुए चला दाना चलो फ्रीक है फ्रीक हम लोग ले लेते 1.66 इंटू 10 कि अगर अल्टिमेटली यह दोनों मैच करेगा यह और यह मैच करेगा आठ तेचर का जो फारक है वह डैसिमल पेसिस की वज़े से फारक है सब्सक्राइब तो यानि कहने का मतलब यह यह देखो अगर मर्जर होगा तो एंटिटी ए ने कुछ बाहर से कुछ कुछ कमाने वा टोटल इंकम है लिखा था न Même इटोडल इंकम हिए इस यह पहले भी एक इस कमाधा था हंड्रेट करोड़ और वह घृूलय क्रोड़ुक है ना सोड़ी एंड्रड लेक्स और फोर्टिल लेक्स कमाता था तो आज बीज़ेता है तो आश्मान से पैसा गिरा नहीं एक 됐 सद he क्लियर हुआ आगे बढ़ सकते हैं तो मैंने या पर थोड़ा सा खिच्रडी बनाया है मैं एगरी करता हूं क्योंकि मुझे एक बार आफ को समझाना आगे हम और करेंगे तो आगे और आपको क्लियर होगा तो एक बार एक तो अब भी आप मेरे साथ करो वापस है नेक्स एक्जामपल हम लोग डिसकस करते हैं कि इस बार नाम रखते हूं अलग अलग क्या नाम रखो बताओ चलो एक तो रख देते हैं गरीमा लिमेटेट है ठीक है और किसका नाम रखना है बताओ यहां पर दो जनों का नाम रखा दो company एक को मनाते एक्वाइर कंपणी एसको मनाते एक्वाइरी वेंडर कंपणी ठीक है एक्वाइर या फिर वेंडर बोल सकते हैं इसे पर चेसिंग भी बोल सकते हैं तो यहां पर वापस अगर हम डिसकस करें क्या लिए नंबर और सेर्स ले ले थे पहले नंबर ओउसेर्स इसका एमान लो 15,00 मोझा जादा हो जाते है 15,00 लाग सेर्स रखते हैं रखते हैं वन लग सेर्स और इसका कामने वन लेक सेर्स रखा हमने इसका ठीक है फिर आगे अर्णिंग पर सेर अर्णिंग पर सेर हमने रखा यहाँ पर 20 और इनका रखा 10 और इस बारी हमने पी रेशियो दुनों का रख दिया पी रेशियो इसका है इसका है 25 और इसका है 15 तो मेरा बात सुनो ना अगर अर्णिंग पर सेर आपके पास और आपके आस पी रेशियो है तो क्या प्राइस निकल के आ जाएगा तो यहाँ पर अगर मैं बात करू देर्फो प्राइस अगर मैं बात करू तो प्राइस क्या होग 500 होगा कैसे निकाल आपने पीबाइए इक्वल 25 ना और प्राइस यह लिग दिया पीबाइट वेंटी इक्वल 25 एक जगा एपीस तो है ना पीका एपीस लिगा मैंने देर्फोर पीकल क्या हो गया 25 इंटू 500 वा गया तो पैस इसका आया कितना 500 और अगर इसका बात करूं मैं पीबाइए कितना है 15 और पीबाइए 15 इक्वल 15 अचा पीबाइए 10 है क्या अचा यह टैने ना सूरी पीबाइए 10 इक्वल 15 देर्फोर पी इक्वल कितना हो गया 150 हो गया यहां पर पहले वाला सब्जी मार्केट वाला नहीं बताऊंगा टूटल भी है कितना हुआ हो तो आपको समझ में आई गया क्या जैसे आप निकाल के देते हो ना अब मैं आगे बात करूंगा सिंगल सिं समझ में आया में प्राइस भी हमने निकाल ले यहां पर तो अगर हम आगे और भी हम कुछ-कुछ डीटा निकालना चाहिए तो यहां पर मैं लिखते जाओंगा टोटल प्रॉफिट बता सकते हो कितना हुआ तो टोटल प्रॉफिट कितना है यह 20 रुपी इस पर सिर कमा रहे हैं और नंबर हो सेर्स है वल्लैक 50,000 तो वल्लैक 50,000 इंटू 20 करेंगे तो टोटल प्रॉफिट आ जाएगा कितना थर्टी लेक्स क्या और इधर वल्लैक सेर्स पर 10 रुप्य करके कमाया जा रहा है तो टैन लाक कमाया गया हाया ना फिर टोटल मार्केट वैल्लू टोटल मार्केट वैल्लू को मार्केट कैपिटलाइजेशन भी बोला जाते है तो टोटल मार्केट वैल्लू बिजनस एक सेर्का दाम कितना है 500 1,50,000 तो टोटल मार्केट वेलु कितना हुआ किदा है सेंफिटी सेंफिटी लेक्स सही है उदर 1 लेक इंटू 150 ना तो 150 लेक है ना 1 लेक इंटू 150 तो 150 लेक यह होगा यह निकाला हमने और और क्या निकाल सकते हैं बस हो जाएगा चलो यह सारा ची निकाला हमने अब माल लेते हैं एंटी टी इए यह सेंफिटी लेक्स हाग्या और यह वन 50 लेक्स एंटी यह एक्वायर्स एंटी बी एंटी टी बी मेरे बात सुनो स्ट्रॉंग कौन है पर यह देखो ओन दा बेसिस ओफ सर्च यहां पर में लिख रहा हूं ऑन दा बेसिस ओफ आज मार्केट प्राइस पर सर्ट रूसरे बेसिस में भी सूधिया आपका आपका एक्शनी देशी देशिड रिए प्राइस के बात करें वाप से बताओ ना कौन रग आपको प्राइस तो पूरा मान जाएगी गरीमा लगार्ट अक्वर्स राहुल ठीक है तुब यहां पर खाथ हैं लोग क्या करने वाले थे एक्षी इन रिश्यू है ना तो यहां पर बताओ गरीमा स्ट्रॉंगर एकी वीकर है गरीमा स्ट्रॉंगर देन राहुल ठीक है in terms of और्मी मार्केट प्रैस ठीक है मार्केट प्रैस में स्ट्रॉंगर है गरीमा राहूल से तो देर्फोर गरीमा विल इस्टू लेस्टन वंसर एगरी इस्टू लेस्टन वंसर फॉर एवरी वंसर हैं ठीक है तो एक्षीन रिश्यो क्या होगा मेरा एक सहर का दाम तो पूरा नहीं दे सकता तेरे एक सहर के बदली तुझे प्रियंक not किना में सनिया तेरी खरके बदी तुझे कितना दूंगा 0.3 ठीक है सूना नहीं ए वैं फिप्टी बाइ फाइव निट इतना खराब पढ़ा रहां कि हमें हां सनिया तो फिर क्यों सो रहे हैं आप आप सोगे तो मुझे लगे हमें खराब पढ़ा रहो 0.30 sets for every one set held ठीक है तो एक्षेरिशो क्या होगा 0.30 sets for every one set तो देर्फोर अब बताओ रहूल जैसे कितने लोग ते रहूल के अंदर रहूल इमिटेट के अंदर कितने सारे लोग थे मैं तो एक जन को दिया भी तक में तो एक जन को दिया एक सेर के बतली कितना दिया तो ita तो feda mosque होग तो फिर इंद एक डाइव चोट help र्वा वैए स्वाइदोisch हूं इस सूर्प कितना वहला और एक को दिया .3020 तो यह ढूर eq qreq kar कर ainsi जाएंगे ना एक लाग लोग आते जाएंगे अब नहीं सोने वाली इसने हैं मुझे पता है 30,000 सेर्स ठीक है अब नहीं दोड गाएंगा इनका इन्हें पता है ना में ध्यान देते रहूंगा 30,000 सेर्स देर्फोर आप बताओ आगे जाके टोटल प्रॉफिट अफ्टर मर्जर क्या होगा कि एस्यूम नो चैंजेस ठीक है कितना होगा थर्टी लाग और टेन लग ना दोनों मिला के चालिस लाग कमाएंगे पुरा मतमा आप रैक्वीशिशन हो जाया वो टोटल पॉफिट अफ sabem कि तना ओर नमबर ओव सैल नो पूर आफ्रक्वीशिशन कि दो दिखने प्रोब्लिम होगा यहां च insight तो यहींपर बापस नमबर ऑव सेट अफट रैक्वीशिशन कि दूगा उनका कितना था 150 ना और इनको इसो कर दिया 30,000 plus 30,000 बनाए 80,000 सेर्स therefore आएगा क्या आएगा after merger कितना एगा 40 लेक्स और यह आएगा क्या ठीक है तो वापस से क्या हम EPS एक्रीशन डेलुशन निकाल सकते हैं कि EPS एक्रीशन डेलुशन अगर निकाले तो बताओं क्या होगा कि नाम अधा गरीमा और इधर राहुल कि फिर EPS before merger merger से पहले ही कितना कमाते थे गरीमा की लोग कितना कमाते थे 20 और 10 ना 20 और 10 EPS after merger कितना हो जाएगा इसका तो नंबरों सेर्स में कोछ चेंजेस हुआ नी क्यूंकि इसका पहले भी वन सेर था और अभी भी अब यहां भी 22.22 लिख दो तो बरबाद हो जाओ गया इनको एक सेर के बदी कितना मिला तो कितना आएगा 0.3 इंटो 22.22 है त्रिपल शिक्स लिग दिया मैने वैजर 22.22 तूटी गना से यह कितना आया एधर यह क्या है आट शिच्री लिग दिया चलता है यह अपर दोड़ आप 2.22 कितने लोगो ने कमाया टोटल इंकम इंक्रीज कितना हुआ इनका कितना चलो 333 लिख दिया मैंने और इनके जैसे कितने लोग ते राहूल जैसे राहूल के अंदर वन लेक थे ना बिगनिंग से इनका टोटल इंकम डिकरीज वा कितना सीम तो तो यहां पर आपका एक का इसक्रीशन ड्यालूशन अमने निकाला एक का इंक्रीज हो रहा और एक का डिकरीज हो रही से मोना पड़ेगा आब हम लोग यह भी निकाल सकते प्राइश एक्रीश यॉप्लिक्ड टायूशन कि आप जब कि में आपको बता दूँ दिया गया पैस की बेसिस में दिया गया किसे आ पैस के बेसिट में तो प्राइस ऐकरी सिंट डिलुशन नहीं लाए अब का देख आप कैसे आएगा मैं समझा रा आपको मैं कि गरिमा और तो तो अ तो फाइने टूर बाइन टूर वैंज़्ट था ज्यादा स्पीड तो नहीं हो रहा है 150 आप यह सम्झों को सिंखर रहे हो यह इस अब यह सब कवर हो जाएंगे ठीक आप समय कोशन नहीं कर देंगे इस एक्जामबल इस इग्जामबल से सारह कुछ आपका अपने लिए सिय कई को नॉटा ऑट मार्च टे और मेर्च पांस हो तोتो मिला को तो पांसट धने मला थितना मेरा है था इन कि कद्यार था इनका भी एक से रहना इनका एक सेंब के बादय के इनको एक से तुर मिला प्वैंटरी सही आइस आप आप इस अपोनिटा हो गवnya जीए पांनोंतों फे ब़ необходимо में तो नीटाई प्रैस के ब सिस्में तो दिया है इनको शेर्स क्ला में प्रशने में रिखने मीतिक्श की अगर औरृफिट की बईसरी हुआ ज़स्वीट गुख और फिर प्रॉफित में भी कोई चींज दी आना चाहिए, हाई है ना, चलो, नेक्ट एक्जामपल करेंगे, जब हाँ बोली दिया तो फिर करने ही पड़ेगा, नेक्स एक्जामपल, इस बार कौन को ने गेम में बता दो, चलो, हलीम, और नुपूर, हलीम ने दूपूर के लिए अपना सीट एक्षेंज किया था है है हलीम, सटो नमबर ऑ ऐसे है, तो इस बार नुपूर का सेर्स थोड़ा सा बढ़ा देते न सेवन लग 50,000 सेर्स ठीक है और एपियस रख देते हैं हम लोग अर्निंग पर से रख देते हैं इसका 10 और इसका मैं रख देता हूं 50 और प्राइस पर से रख देता हूं मैं यहां तक सही है तो टूटल इंकम भी बता दो फटा फट पांच लाग सेट से दस रुबा करके कमाया जाता है इधर यह एपिएज बीसिस का एक्सेंज है ठीक है ना उपर हमने किया था प्राइज बीटिस में एक्षेंज यह आपका एपिएज बीटिसमें एक्षेंज करेंगे ठीक है हलीम एक्वाइर्स नुपूर ओल दा सेर्स ओफ नुपूर ओल दा बेसिस ओफ प्रॉफिट्स प्रॉफिट्स के बेसिस में सेर्स एक्वाइर करेगा तो यहां पर देखो हलीम का आप कमाई कितना होते है EPS of Halim 10 है और EPS of Nupur कितना है 15 है तो यहां पर हलीम देखा जातो EPS वाइस वीक है हलीम जो EPS वाइस वीक है न देखो हलीम विल इसू मोर से देखा जातो तो यहां पर ध्यान दे ना जेखो हलीम का EPS है 10 और Nupur का EPS कितना है 15 तो हलीम EPS हलीम Nupur को बोलेगा मैं तो 10 रुपाय कमाता हूं तो तो 15 रुपाय कमाती है और तुझे EPS में तेरा कोई अक्रिशन डिलूइशन नहीं होना चाहिए निए ओन्दा बेसिस होना चाहिए तो मैं तुझे अगर अपना EPS है दू तो फ्यूचर में तो मेरे एकसर पर 10 रुपाय कमें होगा वह आगे आपको पता चलेगा क्योंकि EPS के बेसिस में अगर हम देंगे तो EPS में तो कोई चींज हलीम का होना ही सकता वह आगे बात करूंगा रुक जब बर मैं बोलूँगा हलीम बोलेगा Nupur को अगर मैं तुझे अपना तेरा एकसर किया बदली अपना एकसर दो तब तो देखा जाते हैं तो दस रुपाय कमाईगी लेकिन तुझे पंदरा रुपाय तो कमाती है न यहीं तू स्ट्रॉंगर है कितना 1.5 टाम स्ट्रॉंगर है न मतलब क्या सकते हैं तो नुपूर को ज्यादा सर मिलेगा नुपूर विल्गेट 1.5 सेर्स को फॉर एवरी तो दिखा जातो एक्स्चेंज रिश्यो फिर क्या होगा बता सकते हो एक्सेंज रिश्यो आप बोलोगे इस बार ही 15 by 10 बोलोगे आप एक्सेंज रिश्यो और 15 by 10 के में उपर हमेशा पास वाली को रखते हैं पास वाली को लास्तनम भी उपर रखा था हूँ ऊपर कौन रहता है बता हैं एक्वाइरी आप बोलो कि अच्छा पहले तो इसा नहीं हुआ दिखा देता हूं पहले इसा हुआ था कि नहीं हुआ था 150 कौन था एक्वाइरी था ना ठीक है और भी दिखादू यह 200 कौन था एक्वाइरी था यह नी वेंडर का 200 रुपया था हमारे थो 500 था यह देख लो 200 एक्वाइरी वेंडर ठीक है तो यहां पर भी किसको रखा वेंडर को रखा ना यह 15 भी कौन एक्वाइरी है ना तो कितना दिया गया है कि सेयर फॉर एवरी कि तो नुपूर टोटल से कितना हैल करती है नुपूर के लोग सेवन लग फिप्टी थाओ जिन ना तो टोटल सेयर इसू कितना होगा वन पॉंट फाइव इंटो सेवन लग कितना आया 11,25,000 है ना सेयर फॉर टोटल प्रोफिट बता दू अफ्टर मर्जर फिप्टी लाग और यह कितना है यह कम कमाता है यह जाता है कमाता है अच्छा वन क्रूट ट्वेल लग कितना है फिफ्टी थाउजन किया फिफ्टी लैक प्लेस वन करूट ट्वेल लाग फिफ्टी थाउजन ना कितना है यह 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 और नंबर ओफ सेयर कितना हलीम का कितना था पांच लाग और इसको कितना देदिया ग्या लग पचीछ था जर कितना हो गयां सोलाग पचीछ थाउजना था ना existing acquirer company देखलो यह APS of existing acquirer company है या नहीं है अब बोलो कि ऐसे कैसे हो गिया मेरे भाद ध्यांद से सुनो हलीम के number of sales में हलीम इसमें हलीम के number of sales में कभी को चींजेस आएगा कि हलीम तो खरी देगा हलीम तोड़े ना अपना sales किसी को बीचवा रहा है हलीम तो दुसरी को खरी देगा ना तो हलीम के जो पूराने सेर होल्डर से बाद में भी उतनी रहेंगे जब कि यहां पर प्रॉफिट बेसिस में एक्षेंज हो रहा है ना तो प्रॉफिट बेसिस में एक्षेंज होने के मतलब नहीं प्रॉफिट में हलीम के सेर्स का नुकसा होना चाहिए नहीं profit में नुपूर के सेट का नुक्सान हों कि सेर्स तरीके से सुकरा जाएगा कि बाद में जो profits रहन होगा तो जैसे पहले उनको profits मिलता था वैसे आगी भी उनका profits मिलता रहे तो यह नहीं profit profit ratio में कोई बदलाओ नहीं होना चाहिए अब मेरा बात ध्यान से सुनो acquirer company का number of sets में बदलाओ नहीं होगा अगर EPS after merger EPS after merger 10 के अलावा कुछ और भी होता ना EPS after 10 के अलावा कुछ और होता तो फिर उससे क्या होता पता है existing company Bunny का EPS quando 제품 which dayution हो जाता है ठीक क्वाइर अग्जिस्टिंग graphene eg यह हैधने कोई किने कम आति खर्षे ठीस अजा एक्वेफलों तो इस रुपर मर्जट कहनए तो यह 10 रुपय कब आएगा जब EPS after merger भी क्या हो 10 रुपय हो यानि आपको यह हमेशा सोचने है जब कभी भी EPS के basis में एक्षेंज होगा ना जब कभी भी EPS के basis में एक्षेंज होगा तब EPS after merger जोगा will always be equivalent to EPS of the existing acquirer company before merger एक्षेंज जब कभी भी होगा on the basis of what price or EPS exchange जब कभी भी होगा on the basis of EPS EPS अगर होगा price का बात ने कर रहा अगर exchange हमेशा जब कभी भी on the basis of EPS होगा तो EPS after merger जो है ना EPS after merger जो है will always be equivalent to EPS of the acquirer company before merger यहनि कहने का मतलब आप बोलोगा क्या EPS after merger हमेशा यह आएगा मैं कहूंगा हाँ EPS after merger हमेशा यह आएगा तो एक important note यहां पर लिखवा दू अब लिख दू Conclusion if exchange of shares is on the basis of EPS then EPS after acquisition that is merger right now will always be equivalent will always be equivalent to what EPS before acquisition of the acquirer company and then EPS after merger and exchange of basis of EPS हमें निकालने का जरत नहीं है हम सीधा क्या करेंगे table में देखेंगे EPS of the acquirer company क्या है before merger हम सीधा देखेंगे मतलब में solution नहीं करूंगा मैं सीधा बताओंगा EPS after merger क्या होगा 10 10 है मैं सीधा ही बता दूँगा EPS after merger क्या होगा 10 होगा समझ मैं आई यह चीज कि नहीं आया आया मजा आया अभी तक सारा स्निया नीन नोड़िया पुरव देखा पूरा नीन नोड़ चुका इनका अभी अब इनको नीन नहीं आ रहा बिल्कुल है दोस्ते हैं पूरा सो रही थी तो यह सारा हमें समझ में EPS after merger आपका 10 आया अब हम देखते हैं यहां पर EPS accretion और dilution है मैंने बोला तो यहां पर EPS accretion dilution होगा यह नहीं होगा क्योंकि EPS के बेसिस में क्या क्या नाम था हलीम और नुपूर तो यहां पर पहले लिखेंगे EPS before merger हलीम बताओना तुम्हारे कितना था 10 नुपूर आपका 15 था है ना और EPS after merger कितना आया 10 क्योंकि इसका वन से पहले था आज भी कितना है इसलिए मैं कहता हूँ अगर EPS के basis में होगा तो यह सीम रहना पड़ेगा ना इसलिए एक्वाइर का जोगा वही 10 बाद में after merger आएगा आपका तो कितना हो गया जीरो और यहां पर इनके पास एक सेर था कि 1.5 सेर था यहां देख के बदली 1.5 मिला था ना तो इनको भी कितना मिल गया 1.5 इंटू 10 10 अफ्टर मढ़ जा रहे इसमें मुल्टिप्लाइ किया 10 अफ्टर मढ़ जा रहा था ना इनके बदली 1.5 एक के बदली तो कितना आया जीरो यंनी नो EPS Bettires एक्रेशन ओडैलिशन रीज़न EPS के बैसिस में है तो या यह वसकता यह और आधाया यह यह चीज़ पक्का तो प्रैस बेसिज से गलिझे थे हैं प्रैस एक्रेशन दाणीस देलिशं ठीक है अब no changes in price आज़ीम नो changes in price और price कितना रहेगा जो पहले मा ऐकुर्यर का था वही कितना था और आए प्रीस दोस्तों रखते हैं इते प्रेद रेखथे न एकुर्ट शेट दीगा तो तूर के बाद में जाकि एक्वाइर का सैज्ट रहेगा कि रिकर है रहेगा एक्वाइरी तो खतम एकारिगे से सरू टर को भी एक्वाइर का सैट्स मिलिए और मैंने व प्राइस में एजूम किया कि को चीज नहीं है यह यह तो प्राइस इक्वल 200 तो बताब प्राइस बीफोर मर्जर क्या था था दूनों का एक का टू अन्रेट था और एक का वंचुपी था और प्राइस अफ्टर मर्जर कितना है 150 है ना बढ़ में तो हैंट तो इसकी वह सो इसको एक सबस्थ आक पर इसका 202 प्राइस में प्राइस रुप एदा इंटो इसंटे है कि तना इथर जीरो प्राइस में देखो चेंज हागा कि दिने का 150 का इनका जीरो का लॉस वह इनका 150 का चेंज आगया अब आप बोलोगी कि यहां पर एक तरफ नुकसान नहीं वह एक तरफ आइदा नहीं वह ऐसा क्यों नहीं हुआ पर जनरली प्राइस में भी चींज हो जाएगा जब कंपनी का नंबर और सेड्स बढ़ जाएगा और कंपनी का उतना फंड्स नहीं आएगा तो वहां पर वो अगर ज्यादा सेड्स देगा तो उसका तो प्राइस कम हो गई तो ओवरॉल यह वाला चीज आप दीर दीर आगी स यहां तक हमने समझा तो अब हम स्टार्ट करेंगे कुश्यन सिंपल सब कुश्यन निम्बर वन आजू आजाना फटाफट और किसी को को जाए रहें दो रहें दो रहें दो छोड़ों में उठा लुगा कुश्यमा वन बताओ ना करें दिवन अर्निंग अफ्टर टेक्स इनका दिया वैं 60 लाग रुपेस और 12 लाग आपका नमबरों से हर से तो क्या EPS पता चल रहें बताओ ना EPS of MK कितने हैं 5 यह पर भी लिख देता हूं 5 EPS और दूसरे बाले का 6 होगा EPS अब यहां पर पूछा आप फाइंड एक्सेंज ओव एक्विटिस हैर फोर एक्विजीशन सबसे पहले हैau हम के एक्वार क करेगा किसको एढ़न को तो हमके वाइर को था इसक थे कि हैंक के एक्वाइर दिस बंडर ऑन के लुए अन करेंड मार्केड वैल्लू प्रैस में आपका एक्सेंज हो payments आनक्सेंज यहां पर देखो हम की का प्रैस कितना है 200 और नन का प्रैस कितने मेरा सेर का दाम तो भूपया है तुछ सो ग्रुपय तो एक्वाइर स्ट्रॉंगर है ना तो थे घ्जियू ब्हुत बदली मेरा एक सहर नहीं को पॉइंगा फाड की दूगा इत्ती पर से निस्ता दूँगा इनी पॉइंट एक्षेंड रिश्यो क्या होगा कि चलो यहां क्यों लिखता हूं यह लिखता हूं कितना यहां कि फॉर एवरी कि वन से रेल्ड दैर्फ और तोटल से रिसु कितना होगा कि इतने लोगे ऐसे उनके तीन लाग है क्या हृँ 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 हैं इनके तीन लाग लोग है हर एक इनसान को एक से के बद्य ठीजिप y.8 नहींगा तो रूंम में अफिर अफ्टर मेर्जर दिखाऊ एक है 60 प्लास 18 60 और 18 मिला दिया दिया सेवेंटी एट लग नमबर अफ्टर मेर्जर पहले से कितना है कि बारा लाग उनका अपना है और इसु कितना कर दिया दूलाग चालीज जार फोर्टीन लाग फोर्टी ताउजन सिधा लिग दू चलेगा ना पूरे डीटियल्स में दिखाऊ एप्स अफ्टर मर्जर सेवेंटी एट लैक्स फाइब पॉइंट पॉइंट फूर्वन शिक्स पक्का चलो यह भी हो गया हमर एप्स अफ्टर मर्जर अब पूछा क्या है इन्होंने फाइंड अर्निंग पर सेरोफ कंपनी अफ्टर मर्जर बता दिया किया होगा फाइब पॉइंट फाइंड एक्चेंज रिशो सो डिट अब शेरोल्डर्स ऑफ एनन लिमिटेट उड नॉट बीट लॉस अबूला कि एक्चेंज रिशो ऐसे बताओ कि जहां पर आपका एक् गलती है उड़न धा वूरическая लाफिस अससे अब इंगे पॉच्ण आ चाधी तो आप आगी नहों === तो मैंने बोला ना EPS after merger तब क्या होगा बताओ अगर एक्षेंज रिश्यो ओन्दा बेसिट वीपीए सोगा तो EPS after merger will be the EPS of the acquirer company before merger 5 होगा यह में पता है पर फिब्यम ऐसे नहीं निकालेंगे तो मैंने समझाया आपको हम निकालेंगे अपने तरीके से ठीक है तो यह हमने निकाल लिए पॉइंट नमबर टू में पूच्छा नो लोसी निपीए सोना चीहां पर ठीक है तो यहां पर फिरफोर एक्षेंज रिश्यो क्या होगा उन्दा बेसिज ओफ एपिस मतलब अब एपिस की बेसिज में करोगे तब लॉस्स नीं होगा अपका है ना बदाया था ना मैंने तब फिस में लॉस्स नीं होगा आपका तो क्या करें ए एक्षेंज रिश्यो क्या होगा एक्वाइर को बोलूगा देख तू तो छी रुपया कमाते हैं मैं तो पाँच रुपया कमाते हूँ है ना दुखी मन से क्या गरों सिक्स बाइपाइव है ना साथ नहीं देता आप लोग मेरा बताओ है ना उसे ज्यादा मिलेगा ना कितना 1.2 सेर फोर एवरी देर्फोर टोटल सेर इसू उनकी कितने तीन लाग है क्या थी लैक देर्फोर टोटल प्रॉफिट अफ्टर एक्विजिशन कितना होगा वह तो सेमी रहेगा प्रॉफिट टोटल नमबर ऑव सेर बारा लाग हो तीन लाग साट एजार अपना बारा उनका तीन लाग साट कितना हो गया देखना EPS 5 आएगा मुला था ना होई आएगा हमें तो पहले से पता है अगर नहीं आए ना तो समझे ना आप गलत हो कुछ गल्ती किया आपने हमें सफाइभी आएगा हो कि एपेस फाइब आगया कब कई अफ्टर है तो हम यहां पर वेरिफाय करके बताएंगे जरत नहीं है हमने बता दिया पर हम वेरिफाय करके फिर भी दिखाएंगे इनको ठीक है यह नोट है पार्ट और सॉलूशन ना इक्जाम सॉलूशन का पार्ट नहीं हो गई हम क्यों रहनन अपिसट्र मर्जर किया है है इसका 5 और इसका ईपिस अफ्टर मठर्जर इसका वन सेरी था अभी कितना है इसका वन शेरण अब कितना है तो फाइव इंटू 1.2 होगा 6 2 1.2 मत कर देना पांच अफ्टर मठ जयता ना तो पांच में 1.2 होगा कितना है सिक्स तो जीरो आया कोई इंपैक्ट नहीं पड़ा ना समझ में आया पका तो ठीक है आप लिखोगे कौन सा यह वाले लिखोगे सिर्फ बागी तो पीडिएफ जाएगा अरी यह लिखोगे न आप पूरा क्लास खतम कर दोगे मेरा फिर आज से कि अना नहीं दूंगा मैं क्लास पूरा खतम कर देता आप लोग पीडियाफ देखते रहना आराम से लिखते रहना कुशन से दे रहो ने लिखने को ऐसे मत कर अमिद ताइंक का बहुत कीमत है अभी मारा कुशन निबर बन लिखोगे हैं पूल वहां